प्रिय साथियों नमस्कार। आज हम एमपीपीएससी हो, UPSC हो या विभिन्न एग्जाम की दृष्टि से हम INDIAN POLITY देखेंगे। दोस्तों मैं इसमें आपको बहुत ही अच्छे और विभिन्न एग्जामों में पूछे गए क्वालिटी वाइज क्वेश्चन जो है हम सॉल्व करेंगे, इसकी डिस्क्रिप्टिव क्लास भी देखेंगे। तो हम एवरी डे 25 25 क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, तो आप देखिएगा ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। चलिए हम शुरू करते हैं। प्रिय साथियों, ये क्वेश्चन मेरे द्वारा विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं, इसलिए आप इनको जो है बहुत अच्छे से ध्यान से देखिएगा, इनको सॉल्व कीजिएगा। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन पेपर हैं ये, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए हम चर्चा करते हैं पहला प्रश्न कि निम्नलिखित में से किन बिलों के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक करके गतिरोध को हल करने के लिए कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है। मतलब किन बिलों के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक करके गतिरोध को हल करने के कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है। साधारण विधेयक, धन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक, दो या तीन। तो इसमें आपको ध्यान में रखना होगा दोस्तों कि हम जो एक तो संविधान संशोधन विधेयक है और दूसरा है धन विधेयक, है ना। तो ये दो एक ऐसे दो ऐसे विधेयक है जिनको, जिनके लिए हमको किसकी आवश्यकता नहीं होती, संसद के संयुक्त अधिवेशन। संसद का संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है आर्टिकल 108 में, जिसमें जो है संयुक्त अधिवेशन की बात हुई है। राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुलवाता है और इसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा स्पीकर करता है। कौन करता है, लोकसभा स्पीकर। तो इस प्रकार से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा दो और तीन, क्योंकि संविधान संशोधन आर्टिकल किसके तहत होता है, 368 के तहत। ये भी प्रत्येक सदन में अलग-अलग पारित होता है। आगे बढ़ते हैं हम। दूसरा प्रश्न है, पार्टी पावर मंत्रियों और अन्य अधिकारियों के लिए भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा आचार संहिता के अनुसार किस समय से विवेकाधीन निधि से अनुदान भुगतान अनुमोदित नहीं किया जाएगा। तो चुनाव शुरू होने से 24 घंटे पहले आयोग द्वारा समय चुनाव की घोषणा की गई हो, चुनाव शुरू होने के 36 घंटे पहले, चुनाव शुरू होने से 48 घंटे पहले। तो इसमें आपको ध्यान में रखना होगा बी, आयोग द्वारा समय चुनाव की घोषणा की गई हो, मतलब जिस दिन से क्या होता है कि निर्वाचन आयोग चुनाव की अधिसूचना जारी कर देता है, उसी समय से क्या बन लग जाती है, आचार संहिता लग जाती है, जिस दिन से चुनाव की मतलब चुनाव आयोग घोषणा करता है। ये चीज रही बात इसमें 48 घंटे की, तो ये क्या है कि 48 घंटे पूर्व किसी भी मतलब निर्वाचन होने के 48 घंटे पूर्व किसी भी प्रकार के निर्वाचन संबंधी जो भी गतिविधियाँ होती हैं वो सब बंद कर दी जाती हैं। मतलब जैसे प्रचार प्रसार करना, विज्ञापन करना, ये सारी चीज़ें 48 घंटे पहले बंद हो जाती हैं। अगला प्रश्न है, राज्यों और केंद्रों के बीच राजस्व साझा करने, साझाकरण व्यवस्था को हल करने के लिए वित्त आयोग रखने का प्रावधान संविधान के किस आर्टिकल में है? तो ये आर्टिकल किसमें है? 280 में। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल में एक वित्त आयोग का गठन करवाएगा, जो क्या करेगा, केंद्र और राज्य के बीच, जो राज्य हैं दोनों के बीच में क्या करेगा, वित्त अर्थात राजस्व का बंटवारा करेगा। ठीक है, इसके लिए किसका, राजस्व का बंटवारा करेगा, इसके लिए इसका गठन किया गया। अभी कौन सा वित्त आयोग चल रहा है? पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द का भारत के संविधान में कोई जिक्र नहीं है? जिक्र नहीं है तो अटॉर्नी जनरल, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, बजट, कैबिनेट मिशन। तो इसमें ध्यान रखना होगा आपको कि संविधान आर्टिक अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 में भारत के महान्यायवादी का प्रावधान है, जो कि भारत का क्या होता है, प्रमुख क्या होता है, विधिक सलाहकार होता है। फिर एमपीपीएससी में भी क्वेश्चन आया था इससे, आर्टिकल 148 से लेकर इक्यावन तक, मतलब एक सौ इक्यावन तक किसका प्रावधान है, भारत में सीएजी का प्रावधान है, जो क्या करता है, ऑडिट करने का काम करता है। बजट, यहाँ पर आपको ध्यान में रखना होगा कि बजट शब्द का हमारे संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। आर्टिकल अनुच्छेद 112 में कहा गया है कि एक वार्षिक वित्तीय विवरण होगा। वार्षिक वित्तीय विवरण अर्थात सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा, सरकार की जो आय होती है और व्यय होती है उसका क्या लेखा जोखा। कैबिनेट का प्रावधान नहीं था, लेकिन आपको पता होगा कि ये प्रावधान आगे चल के हमारे आर्टिकल में शामिल कर दिया गया है, आर्टिकल तीन सौ बावन में। इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जब राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति होगी तो हमारा जो, हमारे जो राष्ट्रपति हैं वो कैबिनेट की सलाह पर, किसकी सलाह पर, कैबिनेट की सलाह पर ही जो है आ, आ, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकेगा, इसलिए इसका प्रावधान है।
हमारा सही किसका सही आंसर कौन सा है? बजट। बजट का कोई प्रावधान नहीं है, बल्कि आर्टिकल 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण है। अगला है the police of democracy democracy, ये पुस्तक किसने लिखी है? भारत के पूर्व शंकर दयाल शर्मा जी ने। किसने? शंकर दयाल शर्मा जी ने। ये भारत के पूर्व राष्ट्रपति भी रहे हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में त्रिस्तरीय पंचायती राज, तो आपको पता होगा एक थी बलवंत राय मेहता समिति। ये जो है बलवंत राय मेहता समिति कब गठित हुई थी? 1956 में। इसने क्या काम किया था? त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात कहेगी, कही थी। और आपको पता होगा कि राजस्थान के नागौर में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पहली त्रिस्तरीय पंचायती राज की शुरुआत हुई थी, है ना। त्रिस्तरीय में कौन-कौन होता है? एक तो जिला होता है, जनपद और ग्राम पंचायत। अगला है, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार नई अखिल भारतीय सेवाओं की शुरुआत किसके द्वारा कर सकते हैं? तो इसमें जो है राज्यसभा इसका सही आंसर है। इसमें क्या होता है कि राज्यसभा जो है प्रस्ताव पारित कर दे दो तिहाई बहुमतों से, तो किसी भी सर्विस को ऑल इंडिया सर्विस बनाया जा सकता है। मतलब फिर संसद में उस पर चर्चा हो सकती है और किसी भी सेवा को हम ऑल इंडिया सर्विस बना सकते हैं। अभी तीन ऑल इंडिया सर्विस है, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। ये आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विस है, ना कि फॉरेन सर्विस। अगला प्रश्न है, भा-, भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा उच्च न्यायालय को रिट जारी करने की शक्ति देता है? तो इसमें आपको ध्यान में रखना है कि आर्टिकल 226 के तहत, आर्टिकल 226 के तहत जो है उच्च न्यायालय को रिट जारी करने का जो है अधिकार मतलब शक्ति प्रदान की गई है। और आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट को, किसको? सुप्रीम कोर्ट को। और कुल कितने प्रकार की रिट होती है दोस्तों? पाँच प्रकार की रिट होती है। आपने नाम सुना होगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, प्रतिषेध। तो जो है ये हमारी पाँच प्रकार की रिट होती है ये। और आपको पता होगा कि इसको जो है हमारे मूल अधिकार का मूल पार्ट माना जाता है इसको। क्यों? क्योंकि इन रिट के माध्यम से ही हम अपने अधिकारों के लिए मांग कर सकते हैं।
आगे है, निम्नलिखित स्थितियों में केंद्र सरकार बजट प्रक्रिया के दौरान गिर जाएगी। मतलब किस परिस्थिति में जब बजट प्रस्तुत होगा तो किस परिस्थिति में सरकार गिर जाएगी। यदि वित्त विधेयक राष्ट्रपति द्वारा वापस कर दिया गया हो तो बिल्कुल नहीं गिरेगी इसमें। यदि वित्त विधेयक राज्यसभा द्वारा खारिज कर दिया गया हो, ये भी नहीं, क्योंकि राज्यसभा को केवल कितने दिन का अधिकार है, चौदह दिन का अधिकार है, केवल राज्यसभा चौदह दिन तक रख सकती है, क्योंकि धन और वित्त विधेयक में मामले में लोकसभा को ज़्यादा अधिकार। यदि लोकसभा द्वारा वित्त विधेयक खारिज कर दिया गया हो, और अगला है यह लोकसभा में कटौती प्रस्ताव खारिज हो जाता है, इसका सही आंसर है सी। यदि लोकसभा द्वारा वित्त विधेयक, जब लोकसभा में ही बजट पास नहीं होगा तो फिर स्वाभाविक बात है कि वो केंद्र सरकार बजट प्रक्रिया के दौरान क्या हो जाएगी, गिर जाएगी। इसका मतलब बहुमत नहीं है, नहीं है, इसलिए तो प्रस्ताव पारित नहीं हो पाया है, इसलिए। अगला है, भारत के संविधान में संशोधन द्वारा निम्नलिखित आयोगों में से कौन सा स्थापित किया गया? तो मतलब ये हमको ध्यान में रखना है कि किसका हमारे यहाँ संवैधानिक प्रावधान है जो कि संशोधन संशोधन द्वारा, सॉरी, संशोधन द्वारा जोड़ा गया। तो देखिए, बाल संरक्षण आयोग, इसका संविधान में प्रावधान नहीं है। अल्पसंख्यक आयोग, इसका भी नहीं है। राष्ट्रीय महिला आयोग, इसका भी नहीं है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग, ये जो है ये आंसर हमारा सही है, क्योंकि आपको पता होगा कि आर्टिकल 338 में स्पष्ट रूप से 338 और 338 ए, इसमें जो है एक में एसटी के लिए, एससी के लिए स्पष्ट प्रावधान किया गया है। निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, राज्यसभा हर छः साल में विघटित हो जाती है, विधान परिषद हर छः साल में विघटित हो जाती है। तो इसका आंसर सही क्या है? देखिए, हमको ये पता है कि राज्यसभा छः साल में विघटित नहीं होती। राज्यसभा कैसा सदन है? एक स्थायी सदन है। और विधान परिषद भी क्या है? एक स्थायी सदन। हाँ, इनके सदस्यों का कार्यकाल भले ही छः वर्ष होता है, पर ये कैसे सदन है? स्थायी सदन है, अर्थात कभी ये क्या नहीं होते, विघटित नहीं होते, इनका विघटन नहीं होता। तो क्या आएगा इसमें? इनमें से कोई नहीं। ऑब्जेक्टिव अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन यह निर्णय करता है कि राज्य में विधान परिषद होना चाहिए या नहीं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों।
राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विधानसभा या मुख्यमंत्री। तो इसमें जो है सबसे इम्पोर्टेंट होती है विधानसभा, क्योंकि अभी हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एक विधेयक, कांग्रेस सरकार द्वारा एक विधेयक प्रस्तुत किया गया था, जिसमें कहा गया था कि मध्य प्रदेश में क्या होगा, विधान परिषद का गठन होगा। तो मतलब यदि हमारी विधानसभा क्या काम करे, दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे, तो ये जाएगा किसके पास, केंद्र के पास। राष्ट्रपति इसको स्वीकृति देगा, संसद इसको स्वीकृति देगा, और उसके बाद क्या होगा, यहाँ विधान परिषद का प्रावधान हो जाएगा। अभी छह राज्यों में है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन, केंद्र में कौन सा शासन, केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया? तो इसमें केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली कौन सी, निम्नलिखित में से किस अधिनियम केंद्र में? तो भारत शासन अधिनियम 1935, 1919, 1909, 1900 सॉरी अठारह सौ बानवे। इसमें ध्यान रखना है कि भारत शासन अधिनियम 1935 में केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली शुरू हो गई थी और राज्य में जो केंद्र द्वैत शासन प्रणाली थी वो क्या हो गई, समाप्त। भारत शासन अधिनियम में, भारत शासन अधिनियम 1919 में कहाँ राज्यों अर्थात प्रांतों में क्या लगाया गया था, द्वैत शासन लगाया गया था। 1909 में क्या आया था, 1909 में मार्ले मिंटो, मार्ले मिंटो ये 1909 में था। इसमें क्या था, राज्यों में द्वैत शासन, और केंद्र में द्वैत शासन कब लगा, 1935 में। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्ति का विभाजन किसमें किसमें उल्लिखित योजना पर आधारित है? मार्ले मिंटो, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, भारत शासन अधिनियम, भारतीय स्वतंत्र। दोस्तों आपको पता होगा कि 1935 में ही हमारे यहाँ केंद्र व राज्यों दोनों के बीच में क्या है, शक्तियों का विभाजन कर दिया गया था। और यहीं पर कौन सी सूची आ गई थी, संघ, राज्य और समवर्ती अर्थात प्रांतीय सूची आ गई थी। तो इसमें मार्ले मिंटो सुधार 1909, ये तो 1919 ये तो वैसे ही गलत है। अगला प्रश्न है, सूची एक मतलब मिलान करना है, तो मैं आपको केवल क्या बता देता हूँ, भारत शासन अधिनियम 1935 ये तो बिल्कुल सही है। क्रिप्स प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव आया था कब, 1940 में। क्रिप्स प्रस्ताव 1945, सॉरी वेवेल योजना 1944 में थी, क्रिप्स प्रस्ताव आ गया था 1942 में। तो 1942 में कौन सा क्रिप्स मिशन आया था? 1945 में वेवेल योजना, 1944-45 में वेवेल योजना, 1940 में अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव, और ये तो ऑलरेडी सही है, है ना। तो इस तरीके से इसको थोड़ा ध्यान रखिए आप। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग का नहीं है? देखिए लोकसभा, बिल्कुल अभी लोकसभा के चुनाव हुए हैं, विधानसभा अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में हुए, अन्य राज्यों में भी हुए, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति इन सब का चुनाव करवाना ये भी जिम्मेदारी है, ये भी काम करवाता है। राजनीतिक दलों को मान्यता प्राप्त करना, प्रदान करना, ये भी निर्वाचन आयोग का काम। किसी संसद सदस्य की मान्यता अपने विचार से रद्द करना, तो इसमें ध्यान रखिए किसी संसद सदस्य, इसमें किसको, लोकसभा स्पीकर को, किसको, स्पीकर को महत्वपूर्ण शक्ति दी गई है कि सदस्यों की अर्हता के संदर्भ में। अभी मध्य प्रदेश में भी आपने देखा होगा कि अभी जो है उथल पुथल चल रही थी, और केंद्र में भी आपने देखा होगा, तो ये लोकसभा को ये पावर है, लोकसभा स्पीकर को। विधान परिषद के सदस्यों की निर्यातता से संबंधित मसलों पर राज्यपाल को सलाह देना, ये भी ठीक है। तो हमारा आंसर कौन सा होगा इसमें, ये वाला। अगला है, निम्न में से कौन एक संवैधानिक निकाय है? तो आपको पता होगा आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग का, आर्टिकल तीन सौ, सॉरी, दो सौ अस्सी में वित्त आयोग का, अनुसूचित जाति जनजाति इनका 338 और 38 ए, इसका मतलब सभी का संवैधानिक निकाय है। अगला प्रश्न है, सब भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की व्यवस्था की गई है? तो इसमें आपको ध्यान, ध्यान में रखना आर्टिकल 76, इसमें अटॉर्नी जनरल की बात है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन राज्यपाल, अनुच्छेद 148, इसमें हमारे यहाँ सीएजी का प्रावधान किया गया है। किसका? सीएजी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपना त्यागपत्र किसे देता है? तो किसको देता है? राष्ट्रपति को देता है। आर्टिकल 368 का संबंध किससे है? संविधान संशोधन से, उच्चतम न्यायालय से, केंद्र राज्य संबंध से, निम्नलिखित। आर्टिकल 368 संविधान संशोधन किस देश से लिए हमने? दक्षिण अफ्रीका से।
संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद पर ध्यान दीजिए। राष्ट्रपति बहत्तर, आर्टिकल बहत्तर में राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति सही बिल्कुल। एक सौ तैंतालीस के तहत सुप्रीम कोर्ट के सलाहकार क्षेत्राधिकार सही। आर्टिकल 360 वित्तीय आपातकाल ये भी सही। आर्टिकल 148 से इक्यावन देखिए भारत के अटॉर्नी जनरल नहीं, यहाँ पर किसका प्रावधान है? सीएजी का, है ना, कंट्रोलर एंड अटॉर्नी जनरल का। तो ये क्या है? गलत है। प्रिय साथियों इसको ध्यान से देखिए, यहाँ से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। मैंने जो है इसको बहुत ही सिलेक्टेड तरीके से जो है तैयार किया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन चार राज्यों में अनुसूचित जातियों जनजातियों के प्रशासन के नियंत्रण? तो इसमें देखिए असम, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा, ठीक है। तो ये चार राज्य हैं ना, कौन से चार राज्य हैं? असम आंसर बी होगा, ठीक है। ये भी काफी एग्जामों में पूछा गया है। अगला है स्वर्ण सिंह समिति। तो स्वर्ण सिंह समिति आपको पता होगा कि मौलिक कर्तव्य, जो हमारे मौलिक कर्तव्य है उसकी सिफारिश की थी सरदार स्वर्ण सिंह समिति में। और आपको पता होगा बयालीसवीं संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर है ना, कब? उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत हमारे क्या जोड़े गए हैं? मौलिक कर्तव्य जोड़े गए हैं। और आपको पता होगा अभी कितने हैं? ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। भारत के निर्वाचन आयोग के चुनाव से कौन सा चुनाव संबंधित नहीं है? तो आपको पता होगा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यों की पंचायतों और नगर पालिकाओं उपरोक्त सभी। आपको पता होगा कि जो पंचायती चुनाव है ये कौन करवाता है? राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। कौन करवाता है? राज्य निर्वाचन आयोग। एक चीज़ ये ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि ये तिहत्तरवीं संविधान संशोधन के तहत अस्तित्व में आया था, है ना। आर्टिकल दो सौ तैंतालीस में आपने सुना होगा, भाग नौ। कौन सी अनुसूची? ग्यारहवीं अनुसूची। अगला प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित? तो संविधान का अनुच्छेद 123 क्या है? राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है। ये कब? हमारे यहाँ दो सदन है, एक लोकसभा है, दूसरा कौन सा है? राज्यसभा। तो देखिए जब लोकसभा सत्र में हो, राज्यसभा सत्र में ना हो, या दोनों सदन सत्र में ना हो, ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में हमको किसी लोक महत्व के विषय पर कानून बनाना हो तो हम राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो दोनों सदन को बुलाकर क्या कर सकता है, अध्यादेश जारी कर सकता है और कानून बना सकता है। तो ये हमारे 25 क्वेश्चन थे। प्रिय साथियों, यदि आपको ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण लगे तो हम आगामी और इसी तरीके से भी आ, मतलब आप लोगों को क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाएंगे और यदि आपके लिए उपयोगी नहीं है तो फिर हम इस पर प्रयास नहीं करेंगे। ओके, thank you दोस्तों।